सोलन में करवा चोत पर जम कर खरीदारी की जारी ही है विशेश तोर पर महिलाएं जो पिछले काफिस में से घरों से बाहर नहीं निकल रही थी वे आज सोलन के बाजारों में जम कर खरीदारी करती हुई निजर आई कई महीनों से विरान पड़ा बाजार महिला ग्रहकों के वज़े से गुलजाद नजर आया दुकानदार भी बेहत खुश नजर आए आपको पता दें कि जब से लोकडाउन हुआ है तब से बाजारों से ग्रहक काये थे यहां तक की अनलोक के बाद थे बाजारों में इकादो का ग्रहक ही नजर आते थे यही कारण है कि व्यपारी बेहत चिंते थे लेकिन तीन-चार दिनों से महिलाओं ने करवा चोत को लेकर जम कर खरीदारी की इस मौगे पर ग्रहकों और महिला वियोपारियों ने कहा कि पहले तो बै करोना संक्रमन की चलते घरों से बाहर नहीं निकल रहे थे लेकिन जब बै बाजारों में आये तो उनका डर निकल चुका है और बै जम कर खरीदारी कर रहे है उन्होंने कहा कि बै सबी नियुमों का प खरीदारी कर रहे है दुकानदार भी उनका पूरा सहयो कर रहे है जिसके चलते बै बेहत खुश हैं बहीं दुकानदारों ने कहा कि करोना संक्रमन के चलते बाजार में बेहत गिराबट थी लेकिन करवाचोत में मेलाओं ने जम कर खरीदारी की है जिसके बज़े से बाजा और हम कुछ काफी टाइम बाद शॉपिंग करने निकले हैं, तो पहले के मुकाबले हम लोगों को कोई बहुत जादा डिफरेंस महसूस नहीं हुआ है, ना ही प्राइस से रिलेटेड, कॉपरेट करने के लिए बहुत अच्छा कॉपरेट कर रहे हैं सबको, कस्टमर्स को कोई कोई प्राबलम नहीं हो रही है, मतलब जिस तरह से लोगडाउन के बाद लोग बाहर निकले हैं, तो एक्सपेक्ट किया था कि शायद प्राइस बहुत जादा इंक्रीज होंगे, बहुत सारी प्राबलम फेस करनी पड़ेगी, तो ऐसा कुछ महसूस हुआ नहीं है, हाँ, से काफी जादा रहा थे, और डर भी लोगों का काफी जादा खतम हो चुका है, पहले बाहर निकलने से, या लोगों से मिलने से, या किसी शॉप में जाने से बहुत जादा डर महसूस होता था, अब ऐसा रहा नहीं है, उतने लाइक, सूट खरीदे हैं, कुछ एरिंग्स ख पहले शॉपिंग किया करते तो अब भी वैसी कर रहा है, नहीं ऐसे एक्सपेक्ट तो नहीं किया था हमने, लेकिन मुझे तो लगता है कि लास्ट टाइम से भी पहले लोग जादा अभी शॉपिंग कर रहें, या भी की करोना की टाइम में नहीं कर पाए